तो आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टिंट और बिना फर्मेंट किये हुए उत्तप्पा और इसमें लगने वाली सामागरी है बारिक कटा हुआ एक टमाटर एक बारिक कटा हुआ प्यास धन्या पत्ती एक कप पुहा आदक कप सूजी नमक तेल और दई हमें इस पुहे को पाच मिनिट के लिए पानी में भिगोकर रखना है ताकि वो नरम हो पाए फिर इसे चाननी से चान देना है और ये पानी ठेक देना है फिर हमें एक मिकसर ग्राइंडर में ये पुहा लेके इसकी पेस्ट बनानी वाली है थोड़ा सा पानी एड़ करना पड़ेगा हमें यहाँ पे ताकि वो इस अच्छी तरीके से बन पाए फिर हमें एक बावल में लेके ये पेस्ट को निकाल लेंगे इसमें आदा कप सूजी एड़ कर लेंगे और दो से तीन चमच दही और स्वाधनुसा नमक फिर हमें यहाँ पे एक से देड़ का पानी एड़ करके इससे अच्छी तरीके से मिला लेना है फिर इसमें हम एक चमच मैदा डालेंगे अगर आपके पास मैदा ना ऊव तो आप राइस फ्लार का भी यूज कर सकते हो और फिर इसे अच्छी तरीकी से मिला लीजिए और इसे 10 मिनिट के लिए रेस्ट करने रख देना है अब हम एक तान में थोड़ा सा 1 टी स्पूल ऑईल डाल के उसे चारो तरफ स्प्रेड कर देंगे इसमें ऑईल का यूज जादा नहीं करना है फिर हमने जो डोसा का बैटर बनाया है उसे एक चमच लेकि इसमें थोड़ा सा डाल देंगे और हल्की से स्प्रेड करने वाले है फिर इसमें थोड़ा सा प्यास थोड़ा सा टमाटर और थोड़ी सी धन्या पत्ती डाल देंगे और इसे पाच मिनिट दलग हल्की फ्लेव में पक लेंगे पाच मिनिट की बाद हमें इससे फ्लिप करना है फिर पाच मिनिट के बाद ये हो गया हमारा आनियन इंस्टेंट उत्तपम रेड़ी ये हो गया हमारा इंस्टेंट उत्तपम रेड़ी आप इसे कोकोनेट चेकने के साथ सव कीजिएगा अगर आपको मेरी रिस्पी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे आनिवली रिस्पी के बारे में अपडेट्स मिलते रहे